विद्यालय का संविधान। कहानी में हमने पढ़ा कि प्रत्येक विद्यार्थी के कुछ कर्तव्य और अधिकार हैं। प्रायः हमें अपने अधिकार तो याद रहते हैं, परंतु अपने जिम्मेदारियों को हम भूल जाते हैं। कुछ पाने के लिए कुछ देना भी पड़ता है। जिस प्रकार से देश का संविधान होता है, उसी प्रकार से प्रत्येक विद्यालय का भी अपना एक संविधान होता है। संविधान में दिए गए नियमों का पालन करना प्रत्येक विद्यार्थी का प्रथम कर्तव्य है। आइए जानें कि ये नियम क्या हैं। प्रत्येक विद्यार्थी को अपने विद्यालय के ध्वज और अपनी वर्दी का सम्मान करना चाहिए। विद्यालय के मान सम्मान की रक्षा करनी चाहिए तथा विद्यालय में अनुशासन बनाए रखना चाहिए। विद्यालय के प्राकृतिक पर्यावरण जैसे बाग, बगीचे, खेल का मैदान, पेड़ पौधों आदि को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। विद्यालय की संपत्ति जैसे स्कूल बसों, फर्नीचर, वाद्य यंत्रों, खेल सामग्री, पुस्तकालय की पुस्तकों, पत्रिकाओं आदि की देखभाल करना प्रत्येक विद्यार्थी का कर्तव्य है। विद्यालय में अनेक धर्मों, जातियों और भाषाओं के विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करते हैं। अतः प्रत्येक विद्यार्थी को आपसी सौहार्द, भाईचारे और समानता की भावनाओं को बढ़ावा देना चाहिए। विद्यार्थियों को सभी प्रकार की कुरीतियों जैसे अपशब्द, लड़ाई झगड़े, चोरी नकल आदि से दूर रहना चाहिए। विद्यालय के अध्यापकों, अध्यापिकाओं व कर्मचारियों के प्रति आदर भाव रखना चाहिए। एक दूसरे के प्रति सहयोग की भावना रखना शिक्षा का प्रथम मूल मंत्र है। प्राकृतिक संसाधनों जैसे जल व बिजली की बर्बादी से बचना चाहिए। ध्वनि प्रदूषण के प्रति सजग रहना चाहिए। प्रत्येक विद्यार्थी को विद्यालय की संस्कृति व गौरवशाली परंपरा की रक्षा करनी चाहिए। विद्यालय और विद्यार्थी का गहरा रिश्ता है। अतः पूरी निष्ठा व ईमानदारी के साथ अपने विद्यालय के संविधान का पालन करना चाहिए।